Hello and welcome back my dear student, आप सबों को फिर से अपना यूट्यूब चैनल MAA ASHA E S POINT में स्वागत है। My dear student, आज की इस वीडियो में मैं आपको Class 12th geography यानी कि भूगोल के गैस पेपर के सेट थ्री के most important objective question answer को सॉल्व करने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कर देंगे और अपने दोस्तों को भी फटाफट शेयर करेंगे। तो चलिए सेट थ्री का जो प्रथम क्वेश्चन है, फर्स्ट में इस क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। तो है कि किस प्रकार की बस्ती सड़क, नदी और नहर के किनारे पाई जाती है। प्रथम क्वेश्चन है कि किस प्रकार की बस्ती सड़क, नदी और नहर के किनारे पाई जाती है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? वृत्ताकार या रेखीय या वर्गाकार या चौक पट्टी। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको रेखीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन इथोपिया की राजधानी है? इथोपिया की राजधानी निम्न से कौन सा है? कैनबेरा होगा, लुसाका होगा या अदिस अबाबा या नैरोबी। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अदिस अबाबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन आंतरिक समुद्री पत्तन नहीं है? आंतरिक समुद्री पत्तन नहीं है तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? कोलकाता या एथेंस या मैनचेस्टर या मेम्फिस। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको एथेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाए क्या होगा? मणिपुर, मणिपुर होगा या अरुणाचल प्रदेश होगा या नागालैंड या सिक्किम। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस भाषा की जनसंख्या सबसे कम है? तो क्या होगा? ऑस्ट्रिक या द्रविड़ या चीनी तिब्बती या भारतीय यूरोपीय। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको, कहते हैं कि निम्न में से किस भाषा की जनसंख्या सबसे कम है, तो आपको हो जाएगा चीनी तिब्बती। गो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता का प्रतिशत है, तो कितना प्रतिशत है? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता का प्रतिशत है पैंसठ पॉइंट चार या चौंसठ पॉइंट जीरो चार या छिहत्तर पॉइंट वन जीरो या सतहत्तर पॉइंट एक आठ। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको चौहत्तर पॉइंट जीरो चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में कौन कपास उत्पादक नहीं है? कौन कपास उत्पादक नहीं है? आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र या हरियाणा या छत्तीसगढ़। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर?
इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कोयला खदानों में कौन झारखंड में नहीं है? क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सिंगरौली। क्या होगा? सिंगरौली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नदियों में कौन पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती? कौन पूर्व की ओर प्रवाहित नहीं होती? वेतरणी या स्वर्ण रेखा या तापी या कृष्णा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको तापी ने नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें नरोरा नाभिकीय नाभिकीय ऊर्जा केंद्र अवस्थित है? नरोरा नाभिकीय ऊर्जा केंद्र कहाँ अवस्थित है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा क्या होगा? उत्तर प्रदेश या महाराष्ट्र या गुजरात या कर्नाटक। तो हो जाएगा उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन पूर्व मध्य रेल मंडल का मुख्यालय है? क्या होगा? गोरखपुर या इलाहाबाद या भुवनेश्वर या हाजीपुर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको हाजीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें विजयनगर लौह इस्पात केंद्र अवस्थित है? यानी कि इनमें से कौन से राज्यों में विजयनगर लौह इस्पात केंद्र अवस्थित है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु या कर्नाटक या छत्तीसगढ़। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक जनसंख्या वाला मेगा नगर है? सर्वाधिक जनसंख्या वाला मेगा नगर है तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें जवाहरलाल नेहरू समुद्री पत्तन अवस्थित है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको क्या होगा? केरल या कर्नाटक, महाराष्ट्र या गुजरात। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में जवाहर, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर दक्षिण गलियारा जोड़ता है, किसको किसको जोड़ता है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? जम्मू कश्मीर को तिरुवनंतपुरम से या बारामूला को तिरुनेलवेली से या श्रीनगर को कन्याकुमारी से या श्रीनगर को नागरकोइल से। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको श्रीनगर को कन्याकुमारी से। गो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सर्वाधिक संख्या में शरणार्थी कहाँ से आए? श्रीलंका से, नेपाल, म्यांमार, म्यांमार एवं बांग्लादेश। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोत कौन-कौन हैं?
क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? उद्योग या मोटर वाहन या लाउड स्पीकर या उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित शहरों में किसमें भारतीय रेल का मंडल मुख्यालय है? निम्नलिखित शहरों में किसमें भारतीय रेल का मंडल मुख्यालय है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा, क्या होगा? समस्तीपुर, हाजीपुर, आरा या बक्सर। तो इसका हो जाएगा आपको हाजीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें परमाणु ऊर्जा का संयंत्र स्थापित है? कहाँ? बिहार, उत्तर प्रदेश, असम या पंजाब। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको उत्तर प्रदेश, जिसको हम यूपी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंचित क्षेत्रों में भू निम्नीकरण का मुख्य कारण है कौन? वायु अपरदन या सिल्ट का जमाव या अवनली, क्या है, अवनलिका अपरदन या मृदा लवणता। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको भू निम्नीकरण का प्रमुख कारण। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मृदा लवणता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्रिफिथ टेलर का संबंध है किससे है? निश्चयवाद से, संभववाद से या नवनिश्चयवाद से या प्रत्यक्षवाद से। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको नवनिश्चयवाद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन उत्तर भारतीय शहर नहीं है? अंबाला, अमृतसर, अजमेर या अहमदनगर। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अहमदनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है? कौन सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागरीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित राज्यों में कौन सर्वाधिक गेहूं उत्पादक है? कौन सर्वाधिक गेहूं उत्पादक है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको पंजाब। क्या होगा? पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जमशेदपुर लोहा एवं इस्पात संयंत्र किस राज्य में स्थित है? जमशेदपुर लोहा एवं इस्पात संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो बिहार, ओडिशा, असम या झारखंड। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको झारखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन जन स्थानांतरण का प्रतिकर्ष कारक है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको आ, बेरोजगारी होगा या रहन सहन की अच्छी दशाएं होगा या शांति एवं स्थायित्व होगा या अनुकूल जलवायु होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बेरोजगारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आसियान का मुख्यालय किस नगर में अवस्थित है? आसियान का मुख्यालय किस नगर में अवस्थित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको जकार्ता। क्या हो जाएगा? जकार्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 में मानव विकास सूचकांक में भारत की कोटि थी, भारत की कोटि कितनी थी? एक सौ चौंतीस, एक सौ उनतीस या एक सौ अट्ठाईस या एक सौ सत्ताईस। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2011 के में मानव विकास सूचकांक में भारत की कोटि थी ना, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको एक सौ चौंतीस। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बॉक्साइट अयस्क है, बॉक्साइट अयस्क क्या है? तो क्या होगा? लोह इस्पात या तांबा या एल्युमिनियम या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको एल्युमिनियम। क्या हो जाएगा? एल्युमिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन राज्यों में कौन चीनी का सर्वाधिक उत्पादक है? तो क्या होगा? पंजाब, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या गुजरात। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये हो जाएगा आपको महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कोयला खदानों में कौन छत्तीसगढ़ में है? कौन छत्तीसगढ़ में है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको क्या होगा? सिंगरौली या सिंगारेनी या कोरबा या रानीगंज। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको कोरबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन बंदरगाह पूर्वी तट पर स्थित है? कौन बंदरगाह पूर्वी तट पर स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको क्या होगा? मुंबई या मैंगलोर या कोचिन या तूतीकोरिन। तो इसका हो जाएगा आपको घ, तूतीकोरिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन बिहार में रबी फसल नहीं है? कौन बिहार में रबी फसल नहीं है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको चावल। क्या होगा? चावल। चावल क्या है? खरीफ फसल है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दामोदर घाटी संबंधित है, किससे संबंधित है दामोदर घाटी? इसका जो करेक्ट आंसर होगा क्या होगा? कोयला से या सोना से या पेट्रोलियम से या हीरा से। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, कोयला से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बालाघाट प्रसिद्ध है, किसके लिए प्रसिद्ध है बालाघाट? इसका जो करेक्ट आंसर होगा क्या होगा? कोयला के लिए या मैग्नीज के लिए या लौह अयस्क के लिए या इनमें से कोई नहीं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मैग्नीज के लिए। क्या होगा? मैग्नीज के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोयम्बटूर सूती वस्त्र उद्योग किस राज्य में स्थित है? कोयम्बटूर सूती वस्त्र उद्योग किस राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बिहार, तमिलनाडु, पंजाब या राजस्थान? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन औद्योगिक केंद्र छत्तीसगढ़ में स्थित है? कौन औद्योगिक केंद्र छत्तीसगढ़ में स्थित है? सेलम, भिलाई, बरौनी या बोकारो? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको सेलम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसको का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? इसको का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया? तो उन्नीस सौ बहत्तर से तिहत्तर, दो हज़ार पाँच से छः या दो हज़ार दस से ग्यारह या दो हज़ार सत्रह से अठारह, क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उन्नीस सौ बहत्तर से तिहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित क्रियाकलापों में से कौन सा एक द्वितीयक सेक्टर का क्रियाकलाप है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? इस्पात प्रगलन या वस्त्र निर्माण या मछली पकड़ना या टोकरी बुनना, क्या होगा? उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मछली पकड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा एक सेक्टर दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता में सर्वाधिक रोजगार प्रदान करता है? तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? प्राथमिक या द्वितीयक या तृतीयक, क्या है? प्राथमिक, द्वितीयक या पर्यटन या सेवा। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको सेवा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वे काम जिनमें उच्च परिमाण और स्तर वाले अन्वेषण सम्मिलित होते हैं क्या कहलाते हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको क्या होगा? द्वितीय क्रियाकलाप या पंचम क्रियाकलाप या चतुर्थ क्रियाकलाप या प्राथमिक क्रियाकलाप। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको पंचम क्रियाकलाप। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन एक सत्य नहीं है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको कामों में वह स्त्रोतन करने वाले देशों में काम की तलाश करने वालों में असंतोष, ये घ इसका करेक्ट आंसर होगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अवैध बस्तियों को क्या कहते हैं? अवैध बस्तियों को क्या कहते हैं? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, जल्दी आप हमें बताएंगे। तो अवैध बस्तियों को मलिन बस्तियां कहते हैं या कस्बा कहते हैं या नगर कहते हैं या संकुल कहते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा मलिन बस्ती कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाराष्ट्र में मलिन बस्तियों की जनसंख्या कितनी है? एक पॉइंट चौंसठ करोड़ या एक पॉइंट जीरो चौंसठ करोड़ या एक चौवन करोड़ या कोई नहीं। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको एक पॉइंट जीरो छः चार करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से जल किस प्रकार का संसाधन है? जल किस प्रकार का संसाधन है? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको चक्रीय संसाधन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नदियों में से देश में किस नदी में निम्नलिखित नदियों में से देश में किस नदी से सबसे ज़्यादा पुनः पूर्ति योग्य भौम जल संसाधन है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका जो करेक्ट आंसर होगा क्या होगा? सिंधु या ब्रह्मपुत्र या गंगा या गोदावरी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको गंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घन किलोमीटर में दी गई निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या भारत में कुल वार्षिक वर्षा दर्शाती है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? दो हज़ार या चार हज़ार या तीन हज़ार या पाँच हज़ार। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको तीन हज़ार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित दक्षिण भारतीय राज्यों में से किस राज्य में भौम जल का उपयोग हाँ में प्रतिशत में इसके कुल भौम जल संभाव्य से ज़्यादा है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तमिलनाडु या कर्नाटक या आंध्र प्रदेश या केरल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोकारो इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है? बोकारो इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड या उड़ीसा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको झारखंड। क्या होगा? झारखंड होगा, झारखंड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि झरिया कोयला क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? झरिया कोयला क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? ओडिशा, आंध्र प्रदेश, बिहार या झारखंड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा झारखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तेलंगाना राज्य की राजधानी है। तेलंगाना राज्य की राजधानी कहाँ है? विजयवाड़ा, हैदराबाद या विशाखापत्तनम या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हैदराबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2011 जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनघनत्व सबसे अधिक है? तो क्या होगा? कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, बिहार या केरल? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बिहार। क्या होगा? बिहार होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जमशेदपुर किस प्रकार का नगर है? जमशेदपुर किस प्रकार का नगर है? तो क्या होगा? औद्योगिक नगर या खनन या पर्यटन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका होगा औद्योगिक नगर। क्या होगा? औद्योगिक नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुंदरवन किस राज्य में स्थित है? गोवा, पश्चिम बंगाल, पंजाब या केरल? तो सुंदरवन जो है ना, ये आपको हो जाएगा पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन राज्य चीन की सीमा पर स्थित है? कौन राज्य चीन की सीमा पर स्थित है? असम, गुजरात, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन पेय फसल है? पीने वाला फसल है, चाय, कॉफी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको क और ख दोनों, यानी कि चाय और कॉफी दोनों पिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पूर्ण जनगणना पहली बार कब हुई थी? तो भारत में अगर प्रथम जनगणना कहे तो अठारह सौ बहत्तर आएगा और अगर पूर्ण कहेगा तो अठारह सौ इक्यासी में आपको टिकट करना है, अठारह सौ इक्यासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो क्या होगा? तो गोवा। इसका ऑप्शंस देखिए, किस राज्य में साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो क्या केरल, बिहार, गोवा, इनमें से कोई नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको केरल। केरल में सबसे ज़्यादा साक्षर है, यानी कि पढ़े लिखे व्यक्ति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रांची किस राज्य में राज्य की राजधानी है? रांची किस राज्य की राजधानी है? तो इसका आंसर हम बिल्कुल नहीं बताने वाले हैं। इतना सिंपल क्वेश्चन का आंसर आप हमें बताएंगे क्या होगा? छत्तीसगढ़, गोवा, झारखंड या बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है? बिहार, मध्य प्रदेश, पंजाब या केरल? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस नगर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? चेन्नई, सोलापुर या कोयम्बटूर या अहमदाबाद? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको अहमदाबाद को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन बागानी फसल नहीं है? कौन बागानी फसल नहीं है? रबड़, चाय, कॉफी, मक्का। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको मक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है? कौन परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है? कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, उपरोक्त सभी। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको कोयला।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का एक अनवीकरणीय स्रोत है? तो क्या होगा? तापीय या जल या पवन या सौर। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको तापीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य चीनी का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है? महाराष्ट्र, पंजाब, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको उत्तर प्रदेश, यानी कि यूपी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंदिरा गांधी नहर निर्माण क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास के लिए इनमें से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण कारक है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? कृषि विकास या परिवहन विकास या परितंत्र विकास या भूमि उपनिवेशन। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको परितंत्र विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवनिश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? नवनिश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? जी टेलर या हमबोल्ट या ब्लास या रेटजेल। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको जी टेलर। क्या होगा? जी टेलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन अध्यात आध्यात्मिक खनिज के प्रकार है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको सोना होगा कि अभ्रक या तांबा या चांदी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपको अभ्रक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन प्रतिकर्ष कारक नहीं है? कौन प्रतिकर्ष कारक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बेरोजगारी, जलाभाव या सामाजिक आर्थिक पिछड़ापन या गृह प्रेम। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको जलाभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है और अंतिमा क्वेश्चन है सेट थ्री का कि निम्नलिखित में कौन एक तेल शोधन कारखाना है? कौन एक तेल शोधन कारखाना है? बरौनी होगा, तारापुर या ग्वालियर या महाराजगंज। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपको बरौनी। तो माय डियर स्टूडेंट्स, हमने ज्योग्राफी गैस पेपर के सेट थ्री के सभी ऑब्जेक्टिव को करवाए हैं। इससे पहले भी हमने वीडियो बनाए थे जिसमें सेट ए और सेट टू का कंप्लीट हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करवाया है। देखिए इसमें जितना भी है ना सब आपको इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये गैस किया हुआ क्वेश्चन सब रहता है, इसलिए आप लोग इसको ध्यान से देखेंगे। बाकी हम इसके अन्य महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्न उत्तर हम आगे की वीडियो में बताएंगे। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कर देंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। बाकी फिर मिलते हैं आगे की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।